हेलो दोस्तों नमस्कार आप सभी का स्वागत है मेरी चैनल द ब्यूटी केर में और आज मैं दही का फेशल बताने वाली हूं कि इतना ज्यादा गर्मी हो रही है तो गर्मी में दही आपकी स्किन के लिए बहुत बैस्ट है और दही के बहुत सारे फायदे हैं और अगर आप दही से नैचुरल फेशल करते हैं तो इस फेशल के बाद आपको किसी भी ब्यूटी पालर या किसी भी बाहर के प्रोड़क्ट को यूज़ करने की दुरत नहीं पड़ेगी नैच्रल इंग्रिडिन्ट से बना हुआ है और बहुत एजी है अपलाए करने में और दो स्टैप है और बहुत इजी स्टैप है तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं उमीद है आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा और आप इसे अपलाए करके देखिएगा घर पे और कमेंट्स जरूर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए चैलिए वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमने दही ले लिए ये घर की बनी हुई है आप चाहें तो डेरी से भी ला सकते हैं पर बैस्ट होगा अगर आपने घर में बनाई हुई है और अगर दही काफी जादा पानी वाली है तो आप उसे किसी भी छन्नी में चान लीजिए और जो पानी निकलेगा उसे निकाल दीजिए तो आपको गाडी दही मिल जाएगी तो हमने या पे जो डार्क दही है भूले लिए अब हम इससे समसे पहले फेस पे मसाज करीए करशे कि चोचे कत पहले कर दो स 머नी है पूसे निक की है घुट तो दस मिनट मिनेट मासाज करने के बाद आपको क्या करना है थोड़ी सी जो शुगर होती है जो बिलकुल पीसी ही होती है जिसके जो दाने होते हैं वो बिलकुल पाउडर हो जाते है LA द więcंगे मिला ली आए और उसके बाद आपको इसे भी पांच मिन्तक ठांगे करने इसे क्या होता है आपकी जितने भी स्किन पर डेड़ सैल्स होते हैं और जितना भी स्किन के ऊपर लेयर्ज और रिमुव हो जाती है और यह स्क्रबिंग का काम करते हैं तो इसे भी पांच मेंट तक मसाज कर लें पर जो मसाज थी दही से उसको करने के बाद हमने चीनी से उसकी स्क्रबिंग कर लिये जो लास्ट स्टैप होगा उसके लिए आपको आप चाहें तो किसी भी ठंडे या नॉर्मल पानी से अपना फेस वाश कर ले या फिर किसी कपड़े अज़ी से अपने फेस को आपनी से क्लीन कर ले तो मैंने यह पर फेस को वाश कर लिया है इसके बाद आप फेल करेंगे कि आपके जो इसकी ड्राय हूंति कि निकलने लगते तो आपकी जो जो शेले व्होट आजाता आपकी स्केन उतिया उसको बहुत स्मूद बना देते नौ है तो मैं आपको बता देती हूं कि कैसे फेस पैक बनना है आप देख लीजिए सबसे पहले एक बाउल ले लेते हैं यहां पर कांच का और उसमें आप थोड़ी सी डही डाल लीजे और दही आप दो से तीन चमच डाल सकते हैं अगर आपको फेस के अलावा गले पे और हाथ प के लिए दोनों के लिए काफी बैनिफीशियल है तो आप यहां पर एक से दो कैपसूल डाल सकते हैं हम यहां पर एक कैपसूल इसका डाल लेते हैं विटमेन-E का यह आपकी जो स्किन है उसको काफी सॉफ्ट बनाने में काफी हल्प करेगा तो यहां पर हमने जो पूरा आप अगर इसमें मिक्स करते हैं तो आपकी जो स्किन होती है उससे जितना भी डर्स्ट और उइल उसको भी रिमूव कर देंगे और साथ में संटेंज होता है उसको भी पूरा यह निकालने में काफी हल्प करेगा अब हम इन तीनों चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेते है और इस टाइप से अच्छे से इनको तीनों चीजों को मिक्स कर लेना है और उसके बाद यह लगाने के लिए रेडी है चली से अपलाई करते हैं तो जो यह लास्ट स्टैप है हमने जो यह रेडी किया था पेस पैक हो गया है अब हम इसे लास्ट में अपने पेस पे अफिश में पेस्ट आप पिंगर सकी है रेडी के लगा लीजेगा को यह पिंगर्स की हैं थे पूरे पीज पर लगा लीजें तो यहां पर पूरा फेस पैक लगा लिया है, अब इसके बाद हम 10 मिनट तक इसको थोड़ा सा ड्राय होने देंगे, उसके बाद हम पानी से स्किन को वाश कर लेंगे, आप देखेंगे कि आपकी जो स्किन है आप इसे हटे में दो से तीन बार अपलाई कीजिए, अगर बच तो आप इसे फ्रिज में एक दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं, तो इस टाइप से आपकी जो स्किन है वो बात नैचरल हो जाएगी, नैचरल ही ग्रूब बलो करेगी, स्पोर्ट्स को रिमूब करके और संटैन भी रिमूब करेगी, मितलब काफी सारे आपको नैचरल तो इस टाइप से जो पेस पैक लगाया था उसके बाद उसे पानी से वाश कर दिया और इसके बाद जो स्किन होती हो काफी स्मूथ हो जाती है, आप इसे चाहें तो रात में सोने से पहले या पिर मॉर्निंग में भी आप इसे अपलाए कर सकते हैं, जब भी आपको बीच म में टाइम लगे, आप इसे अपलाए कर सकते हो और यह काफी ज़्यादा एपक्टिव है स्किन से रिलेटेड किसी भी प्रॉब्लम के लिए, उम्मीद है आपको मेरा वीडियो पसंदाया होगा, थैंक यू